Hello friends, welcome to my channel. Friends, मैं Meena पटेल आप सभी सहेलियों का स्वागत करती हूँ। आज हम papad poha बनाने जा रहे हैं। फ्रेंड्स, ये पतले जो nylon poha होता है वो मैंने लिया है। इसको मैंने ओवन में सेक लिया है। आप माइक्रोवेव में सेकना चाहो तो उसमें भी सेक सकते हो। उसके साथ मैंने 4 पापड़ लिए हैं। ये मैंने लहसुन के पापड़ लिए हैं। आप मरी के या जो भी आपके पास हो वो ले सकते हैं। सींग तेल लिया है। सींग तेल से इस पोहे का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। ये लाल मिर्ची पाउडर है। शक्कर, अगर आपको शक्कर नहीं डालनी तो आप मरी पाउडर डाल सकते हो। और ये नमक लिया। पापड़ को हम गैस पे ही सेक लेंगे। माइक्रोवेव में सेका हुआ पापड़ का टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। पापड़ सीख चुके हैं, अब उसको हम छोटे टुकड़ों में कर लेंगे। हमें हाथ से ही करना है। ये चूरा हो गया है तो हम पापड़ में मिक्स करेंगे। तो पापड़ और पोहा दोनों मिक्स करेंगे। उसके साथ हम लाल मिर्ची पाउडर, आप जितना तीखा खाना चाहो उसके हिसाब से आप ले सकते हो। नमक, हमने यहाँ नमक कम लिया है क्योंकि पापड़ में नमक होता है तो कम लेना। और उसके साथ बारीक पिसी हुई शक्कर ली है। सींग तेल है वो हम पहले थोड़ा कम डालेंगे, फिर मिक्स करके देखेंगे। अच्छे से मिक्स होना चाहिए। और इसको हम हाथ से ही मिक्स करेंगे ताकि पापड़ और पोहे पे सारा मसाला चिपक जाए। फ्रेंड्स, आपको हमारी Recipe कैसी लगती है वो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अभी थोड़ा तेल कम लग रहा है तो मैं और ले रही हूँ। हमारी चैनल को लाइक करके SUBSCRIBE ज़रूर करना। ये हमारा papad poha रेडी हो गया है। इसको आप 15 से 20 दिन तक बाहर रख सकते हो।
ये बच्चों को बहुत अच्छे लगते हैं और कभी नाश्ता नहीं है तो उसी टाइम आप चाय के साथ भी खा सकते हो। अब हमारा पोहा रेडी हो गया है तो हम सर्विंग के लिए रखेंगे। आप इसको कांच की बोतल में भरोगे तो अच्छा रहेगा।